और मैं थोड़ा ब्लंट भी हूँ। जब भी आप ऑनेस्ट होंगे तो आपको ब्लंट होना भी पड़ेगा। तो मैंने सीधा सीधा बताया था कि ये बकवास whisky है और ज़्यादा डिस्कशन का कुछ है नहीं इसमें। छोटा छोटा दोनों का पेग बनाता हूँ और फिर नोजिंग टेस्टिंग करते हैं। तो क्या है, इसको हमेशा थोड़ा दूर से ही स्मेल किया जाए। खुदा खैर करे। भाई साहब ये झन्नाटेदार है, इसमें मतलब बहुत घटिया, बहुत बेकार टेस्ट है। हेलो नमस्कार एंड welcome back. ये है Iconiq White whisky. अब क्या है, इसका रिव्यू मैंने पहले भी किया था। जब इस Iconiq White का मैंने रिव्यू किया था तो ये whisky मुझे बिल्कुल बकवास लगी थी, बिल्कुल पसंद नहीं आई थी। मैं क्या है, ऑनेस्ट रिव्यू करता हूँ और मैं थोड़ा ब्लंट भी हूँ। जब भी आप ऑनेस्ट होंगे तो आपको ब्लंट होना भी पड़ेगा। तो मैंने सीधा सीधा बताया था कि ये बकवास whisky है, किसी काम की whisky नहीं है। ऑल्दो वो वीडियो काफ़ी पॉपुलर है, बहुत सारे व्यूज़ हैं उसमें, लेकिन फ्लडेड है कमेंट से और बहुत लोगों का कहना है कि मैंने सही रिव्यू नहीं किया है, ये उतनी ख़राब whisky है नहीं। अब क्या है, अगर पाँच दस लोग अगर ऐसा कहते तो मैं उसको इग्नोर कर देता, लेकिन सैकड़ों कमेंट ऐसा है जिनका कि कहना है कि Iconiq White is very good whisky और मेरा रिव्यू जो है वो बायस्ड है, मैंने सही रिव्यू नहीं किया है। तो काफ़ी दिनों से मैं सोच रहा था कि शायद एक रीविजिट जो है वो ज़रूरी है Iconiq White को लेकर के। तो पिछली जो बॉटल थी वो तो मैंने अपने वॉचमैन को दे दिया था, क्योंकि वो इतनी बेकार लगी थी मुझे कि दोबारा मुझे पीने का हिम्मत नहीं था। तो फिर से एक बॉटल लेकर के आ गया हूँ मैं Iconiq White का, और इस टाइम मैंने छोटा बॉटल लिया है। फिर मेरे जहन में आया कि क्यों नहीं इसको इसी के सेगमेंट के आसपास की किसी whisky के साथ कंपेयर किया जाए। अब क्या है कि Royal Stag is very popular whisky, ज़्यादातर लोगों को पता है किस तरह का अरोमा, किस तरह का टेस्ट ये whisky देता है। और although it's not a very great whisky, ये भी कोई बहुत शानदार whisky नहीं है, बट इसका अपना एक स्टैंडर्ड तो है। तो हम लोग ये चेक करेंगे आज के इस वीडियो में कि Royal Stag और इसको साइड बाय साइड कंपेयर करके देखते हैं। अगर मैंने लास्ट टाइम में इसको बकवास कहा था तो सच में ये बकवास है या फिर Royal Stag के जैसी ही whisky है और मेरा जजमेंट ही गलत था। एक बार फिर से ब्रीफ इंट्रोडक्शन दे देता हूँ, जो लोग पिछला वीडियो नहीं देखे हैं उनके लिए रेलिवेंट हो जाएगा। ये क्या है, एलाइड ब्लेंडर्स एंड डिस्टिलर का प्रोडक्ट है। तो इस कंपनी की और जो प्रोडक्ट ऑफरिंग है उसमें है सबसे basic ranges Officers choice whisky, जो कि बहुत ज़्यादा पॉपुलर whisky है, बट वो सबसे बेसिक रेंज whisky है, सबसे सस्ती इंडियन whisky है। टेस्ट वाइज स्मेल वाइज कोई तारीफ़ की ज़रूरत नहीं है, बस वो सस्ती whisky है और लोग नशे के लिए उसको पीते हैं, बस इतना ही है। उसके बाद इन लोगों ने दो और ब्रांड लॉन्च किए थे स्टर्लिंग रिजर्व के नाम से, स्टर्लिंग रिजर्व बी सेवन और स्टर्लिंग रिजर्व बी टेन। तो स्टर्लिंग रिजर्व बी सेवन जो है वो वेरी मच ये रॉयल स्टैग रॉयल चैलेंज से ही कॉम्पीट कर रहा है, और जो बी टेन है वो ब्लेंडर्स प्राइड और सिग्नेचर के रेंज की whisky है। इसको इन लोगों ने क्यों लॉन्च किया है इसका जवाब भी मुझे नहीं मिल पाया, क्योंकि अगर मैं फुल बॉटल की बात करूँ तो Royal Stag और इसके प्राइस में कुछ बीस रुपये का फ़र्क है। तो झारखंड में सात सौ रुपये इसकी कीमत है, सात सौ बीस रुपये में Royal Stag आती है। तो जो आदमी सात सौ रुपया खर्चा कर सकते हैं वो बीस रुपया एक्स्ट्रा खर्चा करके Royal Stag भी पी सकते हैं। तो बीस रुपया प्राइस कम होना, इसको आप वैल्यू फॉर मनी तो नहीं कह सकते हैं। और ज़्यादा डिस्कशन का कुछ है नहीं इसमें, छोटा छोटा दोनों का पेग बनाता हूँ और फिर नोजिंग टेस्टिंग करते हैं। एक और ख़राबी क्या नज़र आई थी मुझे इस whisky में कि इसमें आर्टिफिशियल whisky लाइक का फ्लेवर यूज़ किया गया है, तो वो भी मुझे पसंद नहीं है। बाकी नेचुरल कलर वगैरह तो सारे लोग यूज़ करते हैं, और दोनों में आप देखें कलर में तो I think iconic white जो है वो थोड़ा सा ज़्यादा डार्क है as compare to Royal Stag. बाकी कंसिस्टेंसी ऑलमोस्ट दोनों whisky की एक ही जैसी है। मैं क्या करूँगा, मैं पहले Royal Stag को स्निफ करता हूँ और उसके बाद फिर देखते हैं कि क्या फ़र्क है Iconiq White में और Royal Stag में। स्टार्ट करते हैं। डेफिनेटली ये बहुत जाना पहचाना इसका स्मेल है और अल्कोहल का भपका इसमें मिलता ही है, यंग अल्कोहल वाला, और कुछ whisky के जैसा कोई स्मेल और उस तरह का कोई अरोमा, वो सबसे इसका कोई वास्ता है नहीं, लेकिन आपके नाक के बाल जलेंगे नहीं, ठीक है। तो स्मेल में nothing great in Royal Stag also. अब आते हैं हम लोग Iconiq White में। थोड़ा डर तो लग रहा है।
देखिए, आप जब साइड बाय साइड जब स्निफ करते हैं तो पहले ही आपका नाक जो है वो इस वाले whisky के भभके से थोड़ा सा रेडी हो जाता है, और फिर आप जब Iconiq White को जब आप स्निफ करते हैं तो ये बर्दाश्त के काबिल आपको लगता है। लेकिन जब आप फर्स्ट टाइम अगर इसी को स्मेल करेंगे सिर्फ एक ही whisky, तो ये बहुत झन्नाटेदार है। तो क्या है, इसको हमेशा थोड़ा दूर से ही स्मेल किया जाए। बाकी whisky के जैसा स्मेल और वो सब जो है वो बस वैसा कुछ नहीं है। जो आर्टिफिशियल इसमें फ्लेवर वगैरह भी जो डाला है वो पता नहीं कौन सा फ्लेवर डाला, I don't know. तो सीधा रॉ स्पिरिट वाला एक बस स्मेल है और वो भी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। ठीक है, टेस्ट भी कर ही लेते हैं। तो पहले फिर Royal Stag से ही स्टार्ट करते हैं, सो that कि पैलेट थोड़ा सा रेडी हो जाए इस तरह की Iconiq White के लिए। चलिए शुरू करते हैं। डेफिनेटली नाक से धुआं निकलता है, पैलेट में बर्न महसूस होगा, नीचे जब जाता है तो लगता है कि कुछ काट रहा है गले में, तेजाब के जैसा वो एहसास इसमें भी है। लेकिन स्वीट है और पता नहीं क्यों थोड़ा सा ओक वुड का एक फ्रेगरेंस तो आता है इसमें। एक छोटा सिप और लेकर के कंफर्म करते हैं। लेकिन काफ़ी गर्म लगता है जब नीचे जाता है तो गले को चीरते हुए नीचे उतरता है। तो इस तरह की whisky को देखिए, इस तरह की जो भी whisky है वो नीट पीने के लिए तो नहीं है, लेकिन जब भी आपको अगर डिफरेंसेस चेक करना है तो फिर पानी मिला करके तो आप वो चेक नहीं कर सकते हैं, तो नीट तो पीना पड़ता है। चेक करते हैं Iconiq White को, खुदा खैर करे। भाई साहब ये झन्नाटेदार है, इसमें मतलब बहुत घटिया, बहुत बेकार टेस्ट है। मैं उन सारे कमेंट करने वालों से माफ़ी चाहता हूँ जिनका कहना है कि ये बहुत अच्छी whisky है। भाई साहब बहुत अच्छी whisky है, आपको मुबारक हो, आप ही पियो। Royal Stag मैं फिर भी पी सकता हूँ, ये मेरे बस के बाहर की चीज़ है। क्या करें, एक बार और छोटा सा चेक करें क्या?
यार यार whisky नीचे जाती है और और स्मेल क्या कहूँ मैं, इतना हार्श धुआं जैसा एक नाक से निकलता है कि आप भूल जाते हैं कि आपका नाक ज़्यादा स्ट्रेस में है या फिर वो नीचे तेजाब के जैसा काटता जा रहा है, वो ज़्यादा बेकार है। देखिए, Royal Stag भी बिल्कुल अच्छी whisky नहीं है, पीने लायक whisky नहीं है, लेकिन बजट में यही सब whisky आती है और पानी मिला करके आप इसको डेफिनेटली इंजॉय कर सकते हैं। पानी भर करके तो आप इसको ही पी सकते हैं। जब सिक्सटी एम एल का एक पेग लेंगे या भर के ऊपर तक ग्लास अगर आप पानी लेते हैं तो इसको भी आप पी सकते हैं, नशा इसमें भी आएगा ही, तो मैं क्या कहूँ। लेकिन फिर प्राइस इतना ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अगर बस वैसा ही झन्नाटेदार सा टेस्ट और वैसा भभका अल्कोहल का और वही सब अगर होना है और आपको नशा आना है उसको पी करके, तो Officers choice कौन सी बेकार थी, फिर ये लाने की ज़रूरत क्या थी Officers choice से ज़्यादा प्राइस में। तो मेरे ख्याल से ये जस्ट एक मार्केटिंग गिमिक है, थोड़ा सा वाइट कलर का और सुंदर सा लेबल लगा करके और लोगों को ये कह करके कि ये ज़्यादा स्मूथ है, ज़्यादा बेटर whisky है as compare to Officers Choice और बेचने का कोशिश किया जा रहा है। मेरे ख्याल से कंपनी के जहन में ये बात होगी कि लोग तो इसको भर करके पानी के साथ पीते हैं, पहले Officers choice भी पी रहे थे, अभी इसको भी पियेंगे तो हो सकता है किसी को ज़्यादा पसंद आ जाए, I don't know, but ये बेकार whisky है। एनी डे Royal Stag या रॉयल चैलेंज जो है वो हमेशा बेटर ऑप्शन होगा इसके मुकाबले। इवन मेरे को तो जो sterling रिजर्व बी सेवन है वो भी महावाहियात whisky लगती है। Royal Stag, रॉयल चैलेंज इसका एक अपना स्टैंडर्ड है सस्ती whisky के हिसाब से। और ये Iconiq White जो है ये आज दोबारा से मैं इसको रिजेक्ट करता हूँ। जिनको बुरा लगा हो उनसे मैं पहले ही सॉरी बोल देता हूँ, लेकिन ये बहुत वाहियात whisky है, बेकार whisky है। तो I think I am done with this comparison video. I hope video आपको इन्फॉर्मेटिव और अच्छा भी लगा होगा। जिन लोगों को बुरा लगा है उनसे हाथ जोड़ के माफ़ी मांगता हूँ। बाकी
मेरा ये चैनल सब्सक्राइब करें और मेरे हर अपडेट आपको मिले इसके लिए बेल आइकन जरूर दबाइएगा।
बाकी जिनको अच्छा लगा है प्लीज़ लाइक कीजिएगा वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ, सो that ऐसे इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव वीडियो का मज़ा आपके फ्रेंड भी ले सकें। मिलेंगे फिर ऐसे इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव वीडियो में, तब तक take very good care of yourself. Bye bye.